तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग ठीक है। तो आज एक और नई वीडियो लेकर आ चुका हूँ मैं आप सबके सामने, जहाँ पर मैं आप लोगों को बताएंगे नोटिस के बारे में जो कि W B J E E B मतलब West Bengal joint entrance examination board का जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर से रिलीज़ हुआ है। तो ये बेसिकली nursing के लिए है। तो जो nursing में एडमिशन लेना चाहते हो, एग्ज़ाम देना चाहते हो, तो ये basically A N M and G N M nursing के बात किया जा रहा है यहाँ पर। तो अभी तक आप चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल करके रखिए, क्योंकि आगे भी इसी टाइप का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो ये जो आपको वेबसाइट दिख रहा है ये है W B J E E B dot nic dot in. तो यहाँ पर जैसे आप लोग स्क्रॉल करोगे, ठीक है, तो ऊपर में आप लोग को यहाँ पर दिखाई देगा, सब कुछ दिखाई देगा। G N M and A N M जो nursing होता है, तो यहाँ पर G N M and A N M click करने के बाद आप लोग को यहाँ पर दिखाई देगा ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लेटेस्ट न्यूज़ है G N M and A N M nursing के लिए। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, West Bengal joint entrance examination board W B J E B will conduct common entrance test A N M and G N M course. तो ये टेस्ट लेगा, ठीक है। इस बार बेसिकली क्या होता, अगली बार से क्या हुआ था, ये डायरेक्ट एडमिशन हुआ था रिजल्ट वाइज, पर इस बार नहीं होगा। इस बार क्या होगा, टेस्ट लेगा। तो A N M and G N M का जो आप लोग को पहले अप्लाई करना है ऑनलाइन में, उसका बाद टेस्ट होगा। तो एग्ज़ाम कब है, twenty two twenty two August Sunday यहाँ पर एग्ज़ाम है। और start online application thirty first March. तो कौन यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे, सभी यहाँ पर देख सकते हो। तो अप्लाई शुरू होगा कब, twenty seven April two thousand twenty one. Examination के ये लास्ट डेट है। और एप्लीकेशन स्टार्ट कब हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च, मतलब एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट है अप्रैल में ट्वेंटी सेवन शाम पाँच बजे तक। एग्ज़ाम कब होगा, ट्वेंटी टू अगस्त। तो कौन कौन यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे, ये इसका जो ऑफिशियल नोटिस है ये देख लेता है। यहाँ पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन में यहाँ पर जाकर भी आप लोग देख सकते हो। तो इसका नोटिस डाउनलोड हो गया है। तो जो जो मेन मेन चीज़ है ये आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ पर पहले जो है, यहाँ पर कैसे आप लोग को ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा ये भी इन्होंने बता के रखी है। जिसका ऑफिशियल वेबसाइट है W B J E E B dot nic dot in, या आप लोग गूगल में भी सर्च कर सकते हो या W B J E B dot in, इसी वेबसाइट में आप लोग अप्लाई कर सकते हो।
तो यहाँ पर पेज नंबर वाइज एक शेड्यूल दे दिया है, कौन सा पेज में क्या क्या है, ठीक है। तो ये जो पेपर होगा ये क्या रहेगा, पेपर में क्वेश्चन पेपर में क्या रहेगा G N M and A N M nursing के लिए। तो पेपर will be content, यहाँ पर जो मल्टीपल चॉइस रहेगा question, life science 11 and 12 में, सॉरी ये 9 एंड 10 में यहाँ पर लाइफ साइंस का क्वेश्चन रहेगा 25 मार्क्स, फिजिकल साइंस का क्वेश्चन रहेगा 15 मार्क्स, एरिथमेटिक यहाँ पर क्लास 9 एंड 10 यहाँ पर 5 marks, English grammar 10 marks, general knowledge 5 marks and logical reasoning 5 marks, total 65 marks ये क्वेश्चन रहेगा। तो संडे फ्रॉम 11 ए एम से यहाँ पर एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और 12:30 में ये ख़त्म होगा, मतलब आपको डेढ़ घंटा टाइम मिलेगा। तो डेढ़ घंटा आपको टाइम रहेगा। और ये जो लैंग्वेज रहेगा ये बोथ लैंग्वेज में रहेगा, इंग्लिश एंड बंगाली लैंग्वेज में। तो आप लोगों को बॉल पेन या जो ब्लैक बॉल पेन होता है या ब्लू बॉल पेन ये आप लोगों को कैरी करना है, ठीक है। तो all question will have 4 answer option, only one option is correct, correct response will be 1 mark and आप इनकरेक्ट होगा मतलब गलत होगा तो आपको माइनस वन बाई फोर मतलब twenty five percent negative marks है, तो नेगेटिव मार्क्स भी है। तो ये स्पेशली जी एम आर, जी एम आर जो होता है, rank shall be name in the same style G M R, तो ये दोनों को मिला के आपको ये रैंक देगा। जी एन एम और ई एन एम दोनों आप लोग अप्लाई कर पाओगे। आप एलिजिबल हो या नहीं हो ये पहले देख लीजिए एक बार। मैक्सिमम एज कितना है, 35 ईयर्स, और मिनिमम का यहाँ पर बताया नहीं है। A N M only female apply कर सकते हो और जी एन एम दोनों अप्लाई कर सकते हैं। रेसिडेंशियल जो होगा ये क्या होगा, must be permanent resident of West Bengal. तो एटलीस्ट आपको 5 इयर्स वेस्ट बंगाल में आप हो तो भी आप लोग अप्लाई कर पाओगे। Must be able to read, write and express Bengali and और नेपाली, तो मतलब कोई बंगाली अच्छे से लिखना है एंड पढ़ना जानते हैं तो आप लोग अप्लाई कर पाओगे। अदरवाइज मतलब ये वेस्ट बंगाल बंगाली डिस्ट्रिक्ट है। तो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए, एज एस पास होना चाहिए and at least 40% marks in aggregate, मतलब हर सब्जेक्ट में 40% मार्क्स रहना ही चाहिए, तो आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाओगे। एंड जो 12 में इंग्लिश होता है एटलीस्ट इसमें भी 40 होना चाहिए। और जो वोकेशनल करके रखे ये भी आप लोग अप्लाई कर पाओगे। तो उसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आप लोग अप्लाई कर दीजिए। लास्ट में आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे भी अप्लाई करना है। तो यहाँ पर सीट कितना है ये भी देख लेते हैं।
ठीक है। और एप्लीकेशन का चार्ज कितना है ये भी आप लोग को बता देता हूँ। पेमेंट जो है application fee for the examination is two thousand, मतलब दो सौ रुपया फ़ी है for S C, S T, O B C and O B C B orphan candidate के लिए। और जनरल कैंडिडेट के लिए कितना फ़ी है, तीन सौ रुपया। तो तीन सौ रुपया फ़ी है और ये फ़ी रिफंडेबल नहीं है, जब बाद में आपको मिल जाएगा एग्ज़ाम देने पे, ऐसा नहीं है। आप लोग एप्लीकेशन करते हो तो एग्ज़ाम दो दो या नहीं दो, आपको एप्लीकेशन ये चार्ज लगेगा ही लगेगा। और ये जो आपको देख रहा है ये आप लोगों को मतलब किसी का सिलेक्शन हो जाएगा तब आप लोग ले जा जा सकते हो इसको। और कितना सीट है ये एक बार देख लेते हैं, ठीक है। Institute and number of seat, तो इसको जैसे आप लोग क्लिक करोगे ये एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। टोटल यहाँ पर GNM and ANM institute के बात करें तो यहाँ पर सेवन थाउजेंड मतलब सात हज़ार प्लस यहाँ पर सीट है। तो ANM के लिए सिर्फ फीमेल कैंडिडेट एलिजिबल हो, बट GNM के लिए दोनों कैंडिडेट एलिजिबल है, मतलब मेल फीमेल बोथ अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो सिक्सटी सीट, सेवेंटी सीट, तो कौन सा कौन सा इंस्टीट्यूट मतलब काउंसलिंग के अंडर पड़ता है ये भी इन्होंने बहुत सारा अच्छे से दे दिया है। तो आप लोग एक मन के हिसाब से लगा सकते हो कि आप कौन सा nursing एजुकेशन में जाना चाहते हो या कौन सा कॉलेज में जाना सकते हो, जा सकते हो। तो ANM में टोटल सिक्स कॉलेज है। ANM में वैकेंसी थोड़ा कम रहता है और बेसिकली ये दो साल का रहता है। और ये जो GNM है यहाँ पर बहुत सारा है। GNM में टोटल कितना है आप लोगों को कॉलेज बता देता है। GNM में एक सौ तीन यहाँ पर कॉलेज है टोटल। टोटल यहाँ पर दोनों को मिला के, दोनों कोर्स को मिला के सीट के लिए बात करें तो यहाँ पर सात हज़ार प्लस, सेवन थाउजेंड प्लस यहाँ पर वैकेंसी रहता है टोटल। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कौन सा कॉलेज गवर्नमेंट है, कौन सा कॉलेज प्राइवेट है। और ये सारी कॉलेज जो यहाँ पर दे रखे है इसे छोड़ के बाकी कॉलेज काउंसलिंग का अंडर नहीं है इस बार। ये इस बार जो जो काउंसलिंग का अंडर है ये लिस्ट है, टोटल सेवन पेज का लिस्ट है। तो आप लोग डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हो आपको कौन सा कॉलेज में जाना है और आप लोगों को एप्लीकेशन करना है कैसे है ये भी आप लोगों को दिखा दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो आप लोगों को apply for A N M and G N M two thousand twenty one examination last date, यहाँ पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे एक पेज आ जाएगा। अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे यहाँ पर कर सकते हो। आप लोग न्यू रजिस्टर करो तो पहले एक रजिस्ट्रेशन कर लीजिए न्यू रजिस्टर में क्लिक करके, ठीक है। उसके बाद आप लोग स्टेप बाय स्टेप कीजिए। आप दोनों को भी अप्लाई कर सकते हो और किसी भी एक के भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, तो आपका ये मर्जी है। तो आई होप वीडियो आपको पसंद में आए हैं। एंड अभी तक चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। ANM and GNM का इस बार पहली बार एग्ज़ाम हो रहा है, एप्लीकेशन आप लोग करना चाहते हो तो एप्लीकेशन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.